नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं जन्म कुंडली अध्ययन करने के लिए। एक जन्म कुंडली लेकर आप सबके सम्मुख उपस्थित हुआ हूं। ये जन्म कुंडली एक युवक की है। आइए हम सभी मिलकर इस जन्म कुंडली का अध्ययन करेंगे। मैं जन्म की तारीख आपको बता देता हूं, जन्म का समय, जन्म स्थान, आप जन्म कुंडली का निर्माण कर लीजिए। जन्म की तारीख है 20 नवंबर 1993 और जन्म का जो समय है वो प्रातःकाल चार बजकर के बीस मिनट का है। जन्म स्थान है कोलकाता, वेस्ट बंगाल। प्रिय दर्शकों, मैं जन्मकाल के पंचांग से आपको अवगत कराता हूं, तब तक आप इस जन्म कुंडली का निर्माण कर लीजिए। जातक ने शनिवार के दिन जन्म लिया है। हालांकि ज्योतिषीय वार जो है वो शुक्रवार ही होगा, क्योंकि दिन का मान जो है वो सूर्योदय से सूर्योदय तक का होता है। कार्तिक मास में इन्होंने जन्म लिया है और शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को। वैश्यवर्ण, देवगण और श्रवण नक्षत्र के चतुर्थ चरण का जन्म। मकर राशि है इनकी। शनिदेव इस राशि के राशिश होते हैं। प्रिय दर्शकों, बहुत से इनके प्रश्न हैं, परंतु इस जन्म कुंडली पर सबसे पहले नजर डाल लीजिए। तुला लग्न की कुंडली आप देख रहे हैं। लग्न में ही शुक्र, बुध, गुरु ये तीन ग्रह लग्न में आपको दिखाई पड़ेंगे और 19 अंश 50 कला पर शुक्र हैं, बुध 14 अंश 36 कला और गुरु 8 अंश 16 कला। ये स्वाति नक्षत्र में सभी हैं, ये राहु का नक्षत्र है। गौर करिए तो लग्न के पास 12 अंश का बल और सभी ग्रह जो यहां बैठे आपको दिखाई पड़ रहे हैं वो अंश बल से सब के सब बली हैं। परंतु नोट करने वाली बात है कि यहां देवगुरु बृहस्पति जो कि दिग्बली होकर के लग्न में बैठे हैं, उन्हीं की दशा चल रही है और ये ध्यान रखने की आवश्यकता है कि वो इस लग्न के मारक ग्रह हैं। फलतः इस जातक को वर्तमान समय में मारकेश चल रहा है। अब आगे बढ़ते हैं, द्वितीय भाव में आइए, जहां सूर्य, राहु और मंगल ये तीन ग्रह आपको दिखाई पड़ेंगे। ये सब के सब ग्रह अनुराधा नक्षत्र में बैठे हैं। शनिदेव के नक्षत्र में होने के कारण ये राहु सूर्य और मंगल के साथ और अधिक पापक ग्रह बन जाएंगे और साथ ही साथ चंद्रमा जो कि जन्म कुंडली के चतुर्थ भाव में बैठे हैं, ये भी दिग्बली हैं।
और साथ ही साथ शनिदेव पंचम में देखा जाए तो धनिष्ठा नक्षत्र में मंगल के नक्षत्र में बैठे हैं। केतु का जो संबंध है वो कुंडली के अष्टम से है, कृत्तिका नक्षत्र में, सूर्य के नक्षत्र में, नीच राशि में। तो राहु केतु का नीच राशि में होना, शनिदेव कुंभ राशि में स्वराशि के होकर के बैठकर के अपनी दसवीं दृष्टि कहां डाल रहे हैं तो जन्म कुंडली के दूसरे भाव में बैठे सूर्य, राहु और मंगल पर। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली अध्ययन का कार्यक्रम आरंभ करूं उससे पूर्व आप लोगों को एक ज्योतिषीय तथ्य और सूत्र मैं बताता हूं, इसे नोट करके रखिए। सबसे पहले तो जानिए कि यदि कुंडली तुला और वृषभ लग्न की हो तो वहां सर्वाधिक योग कारक ग्रह किसको माना गया है? शनिदेव को। प्रिय दर्शकों, मैं आपको एक सूत्र बता दूं और उससे पहले इनकी कुंडली में बता दूं, इनके शनिदेव नौमांश में उच्च राशि में बैठे हुए हैं। जन्मांक में आप देख ही रहे हैं, स्वगृही हैं, जीरो डिग्री पर हैं, स्वगृही हैं। देवगुरु से उनको दीर्घबल मिल रहा है और तो और षडबल के सबसे बली शनिदेव ही हैं। प्रिय दर्शकों, ये सूत्र नोट कर लीजिए और आंख बंद करके आप किसी भी कुंडली पर अप्लाई करके देखिए। यहां शनिदेव सर्वाधिक योग कारक ग्रह हैं, इस पर किसी को कोई, ये शास्त्रीय मत है, कोई प्रश्न चिन्ह नहीं। परंतु आजमा लीजिए कि कुंडली किसी भी लग्न की हो, इंक्लूडेड इस लग्न के लिए भी अब मैं कह रहा हूं, अगर कुंडली में शनिदेव सबसे ज्यादा बली हो जाएं तो समझ लीजिए ऐसे जातक को आजीवन परेशानियों का मुंह देखना ही पड़ेगा। संघर्ष चाहे वो किसी भी भाव में हो, यहां तो ऑलरेडी पंचम में है जिसके बारे में आप रोज ही मेरा सूत्र सुनते हैं, हालांकि मैं गोचर में बताता हूं, लेकिन पंचम के शनि का संबंध मैं कहा करता हूं, इनकी कुंडली के पंचम में शनि है, लेकिन उससे ज्यादा, पंचम से ज्यादा षडबल में यदि सबसे बली शनिदेव किसी कुंडली में है तो आप आजमा लीजिए अक्षरशः घटित होगा 120% जातक का जीवन उदासीन और संघर्ष तो जैसे उसका पीछा ही नहीं छोड़ेगा। अब मैं इनके प्रश्नों की ओर सीधा लेकर के चलता हूं, क्योंकि बहुत से प्रश्नों का जवाब सिर्फ इसी एक लाइन में मिल जाने वाला है। मुझे अपनी बात को कहीं भी खुलकर रखने से पहले मेरे मन में इतने प्रकार के विचार आते हैं जिसकी वजह से मैं अपनी बात रख नहीं पाता और मौका हाथ से निकल जाता है। इसको कहते हैं अभिव्यक्ति की कमी। अगर गौर करें तो इसके पीछे का रीजन मैं आपको समझाता हूं। इनकी कुंडली में इनका जन्म कब हुआ है तो प्रातःकाल में हुआ है, जहां सूर्य सबसे कमजोर होते हैं। षडबल में इनकी कुंडली में सूर्य सबसे कमजोर दिखाई पड़ रहे हैं और यह है इनका दूसरा भाव। दूसरे भाव के स्वामी मंगल दूसरे भाव में ही बैठे हैं, लेकिन शनिदेव की दृष्टि नीच के राहु और सूर्य जो कि कमजोर हो जाने के कारण, जब भी हम किसी के सामने, मैं इनकी बात नहीं कर रहा हूं, अब मैं सबकी बात कर रहा हूं, हमारे मन में कोई विचार उत्पन्न हुआ और उस विचार को हमें अब सामने वाले के सम्मुख रखना है। ये कैसे होता है? आत्मबल से होता है। ये क्या कह रहे हैं कि जब भी मुझे अपनी बात रखनी है मेरे दिमाग में इतने सारे विचार उत्पन्न होते हैं। इसके पीछे का रीजन क्या है?
प्रिय दर्शकों, जिन लोगों की कुंडली में विषयोग हो, जिन लोगों की कुंडली में चंद्रमा सूर्य शनि से दृष्ट हो, इस कुंडली में चंद्रमा शनिदेव से दृष्ट आपको नहीं दिखाई पड़ेंगे, लेकिन मकर राशि में ही बैठे हुए हैं चंद्रमा, केतु की दृष्टि से दृष्ट आपको दिख रहे हैं। आप गौर कर लीजिए, आजमा लीजिए, ऐसे लोगों का मन अशांत तो होता ही है, आप इन्हें ऐसा कह सकते हैं कि इनके दिमाग में एक साथ कई एक विचार, एक विचार में दूसरा विचार, दूसरे में तीसरा, इतने सारे विचारों के भंवरजाल उत्पन्न होते हैं कि अभिव्यक्ति की कमी, और इनकी कुंडली में तो अभिव्यक्ति की कमी के कारण साफ-साफ दृष्टिगोचर हो रहे हैं। खैर, ये वजह तो आपके सामने है, मैं उपाय इसके लिए आगे चल करके आपको बताता हूं। इन्होंने लिखा है साल में लगभग 50 से 60 हजार डॉक्टर को दिखाने में लग जाता है, हर महीने डॉक्टर से संपर्क करना पड़ता है, एक रोग ठीक नहीं होता कि दूसरा रोग शुरू हो जाता है, जैसे पाइल्स, हाइड्रोसिल, हर्निया, सूखा एक्जिमा, गुप्त रोग इत्यादि, सब कई रोगों के नाम लिखे हैं। आप कुछ दिन पूर्व ही वृश्चिक राशि के बारे में सुने हैं, कालपुरुष की कुंडली में इसी राशि को गुप्तांग की राशि मानी गई है। मैंने ज्येष्ठा नक्षत्र के बारे में सूत्र समझाया था, यहाँ अनुराधा नक्षत्र में शनिदेव के नक्षत्र में ये तीनों के तीनों ग्रह बैठ करके शनि की दृष्टि से दृष्ट हुए हैं। ये सब के सब कहीं ना कहीं रोग का उत्पन्न करने का कारण और सबसे बड़ा कारण है रोगपति का लग्न में जाकर के बैठ जाना। बुध के साथ जो कि त्वचाजन्य रोगों के भी कारक बन जाते हैं, इनके साथ संबंध बना करके और रोग की स्थिति उत्पन्न करना। प्रिय दर्शकों, इनकी कुंडली में अस्त ग्रहों की यदि हम बात करें तो एक मंगल ही अस्त हैं, बाकी कोई ग्रह अस्त नहीं है सूर्य से, बल्कि सूर्य राहु के साथ होने से ग्रहण से ग्रसित हो गए हैं। ये जितने भी इनको लगातार रोग बने हुए हैं उसमें एक तो पहला कारण क्या बन रहा है, इनको वर्तमान समय में चल रही दशा, क्योंकि इनको मार्केश चल रहा है। दूसरा लग्नगत ये देवगुरु, ऐसा नहीं है, ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा, ये मेरे ही द्वारा बताए सूत्र हैं आपको कि देवगुरु किसी भी स्थिति में यदि लग्न में है तो जातक को वो भव्य अवश्य करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं, अच्छा यहां लग्न में ही मालव्य योग भी है, ऐसा नहीं कि जातक के अंदर वो भव्यता नहीं होगी, लेकिन ये भी एक सूत्र है, आज मान लीजिएगा आपके काम आएगा। जन्म कुंडली में बहुत बली शनि जातक को शीघ्र बूढ़ा होने के लिए बाध्य कर देते हैं। हालांकि लग्न पर शनि की दृष्टि हो तो यह सूत्र 120% घटित होता है। लग्न पर शनि की दृष्टि कहीं से भी पड़ रही हो तो जातक की त्वचा में शीघ्र झुर्रियां पड़ने लगती हैं, शीघ्र ही वो बूढ़ा दिखाई पड़ने लगता है। बली शनि भी यही करते हैं, यानी कुंडली में अत्यंत बली हो जाएं तो भी वो जातक को शीघ्र बूढ़ा होने के लिए बाध्य कर देते हैं। अब ये जो रोग लगातार इनकी कुंडली में हो रहा है, इसमें बहुत बड़ा हाथ देवगुरु का है। इस द्वितीय भावगत इन तीन ग्रहों पर शनि की दृष्टि का। जब भी कोई ऐसा रोग हो, जैसे इन्होंने बहुत सारे जो रोगों का कारण लिखा है, एक पाइल्स के बारे में आपने मेरे कार्यक्रमों में पूर्व में भी सुन रखा है कि जन्म कुंडली का अष्टम में केतु हो तो ऐसे जातकों को भी पाइल्स इत्यादि, ये बहुत सारे जो रोगों का नाम लिख रहे हैं, ये सब यहां से होता है। लेकिन ये एक बहुत बड़ा कारण, और मैंने हमेशा बताया है कि ऐसे लोगों को रक्त में भी कोई ना कोई विकार अवश्य होगा और इसी विकार के चलते वो रोगी हो रहे होंगे, तो ये एक बहुत बड़ा कारण है। खैर, पिछले पांच वर्षों से मुझे किसी न किसी से धोखा मिलता रहा है। जो लोग मेरे दिल के सबसे करीब होते हैं धोखा ज्यादातर उन्हीं से मिलता है। क्या मैंने इतने बुरे कर्म किए हैं कि सारा जीवन धोखा खाना पड़ेगा? देखिए, इसमें बुरे और अच्छे कर्म की बात नहीं है। एक सीधी सी बात आपको बताता हूं। आपका जो लग्न है तुला, इस लग्न के अंदर भी कहीं ना कहीं थोड़ी भावुकता तो होती ही है, बहुत जल्दी लोगों की बातों में आ जाते हैं और लग्नगत शुक्र हैं आपके। लग्नगत शुक्र होने के कारण थोड़ी ऐसी स्थिति उत्पन्न होती होगी। हालांकि आपकी वाणी में कड़वाहट होगी, मैं जानता हूं, पर फिर भी कहीं ना कहीं आप ऐसा बोल जाते हैं जिस आप, आप ऐसा विश्वास कर लेते हैं जिसके चलते आपको धोखा मिलता है। जन्म कुंडली का जो चौथा भाव है यही जनता का भाव है, यही धोखे का भी भाव है। इस भाव के स्वामी शनिदेव पंचम में बैठ करके और सूर्य राहु मंगल को देख रहे हैं। जो आपको अपना समझेंगे, जिनको आप अपना समझ करके अपनी बातें कहेंगे, वही आपको धोखा दे देगा। तो इस कुंडली में कहीं ना कहीं धोखा वाली जो बात है वो समय के साथ ठीक हो जाएगा। उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा चिंतित नहीं हूं, क्योंकि वहां चंद्रमा बैठे हुए हैं और समय के साथ कहीं ना कहीं ठीक करेंगे। एक बात और ध्यान रखिएगा, आपका लग्न तो अत्यंत श्रेष्ठ है, लेकिन आपकी जो राशि है ये मकर, ये भी जीवन काल में धोखा खाने के लिए ही बनी है। तो इस राशि का जो पचास प्रतिशत प्रभाव आप झेल रहे हैं वो ही है जो आपको जीवन पर्यंत धोखा खाने के लिए बाध्य कर रखा है। खैर, समय के साथ चीजें सीखेंगे और इससे भी आप बाहर निकल जाएंगे। ऐसा कुछ भी नहीं कि आपने ही बुरा कर्म किया है, ठीक है, हर किसी के अपने अपने कर्म होते हैं। मैं नौ साल से नौकरी कर रहा हूं, ज्यादा कमाने के बाद भी मैं कुछ नहीं कर पाता हूं, मेरे पास पैसा बिल्कुल भी नहीं टिकता। व्यय भावपति जाकर के आपकी कुंडली के लग्न में, लाभपति जाकर के कुंडली के धन में, परंतु यही शनिदेव की दृष्टि है जो कहीं ना कहीं धन को संचित नहीं होने देंगे। याद रखिएगा प्रिय दर्शकों, एक सूत्र मैंने बताया था कि जन्म कुंडली के बारहवें भाव पर किसकी दृष्टि है। केतु के अलावा इनकी कुंडली में बारहवें भाव पर किसी की दृष्टि नहीं है। व्ययपति लग्न में बैठे हैं, परंतु देखा जाए तो जो संग्रह होने वाला भाव है उस पर शनिदेव की दृष्टि पड़ करके संग्रह होने नहीं दे रहे हैं धन का, वो एक सबसे बड़ी समस्या खड़ी किए हुए हैं। मैं फिर दोहरा रहा हूं, आपकी कुंडली के लिए शनिदेव को सर्वाधिक योग कारक ग्रह कहा गया है, लेकिन शनिदेव का अपनी दृष्टि का प्रभाव है, वो लग्न चाहे जो भी हो, उनकी दृष्टि का प्रभाव तो समाप्त नहीं हो सकता। फलतः अच्छा, एक अच्छी बात यह है कि व्ययपति लग्न में बैठे हैं और बुध शुक्र, हो सकता है आप अपने लग्जरियस पर, अपनी जरूरत की चीजों पर ही खर्च कर रहे होंगे, और दवा तो आपने ऑलरेडी पहले ही गिना दिया है और वो दिखाई भी पड़ रहा है, अभी मार्केस आपको चल रहा है, तो वो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी परेशानी का कारण है। लेकिन समय के साथ ये चीज ठीक हो जाएगा, इसके लिए आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। आगे मैं इन सब चीजों के लिए रास्ता बताता हूं। मैं कोई भी काम विचार करके करूं तो वो काम नहीं होता, और करने से पहले किसी को बता दूं तो वो काम नहीं होता, सौ प्रतिशत नहीं हो पाता, और जिस काम का जिक्र किसी से ना करूं तो वो काम झट से हो जाता है। ऐसा क्यों? मुझे नहीं लगता है कि आप फिर मेरे दर्शक हैं, आप सिर्फ मुझसे कुंडली अध्ययन कराना चाहते हैं। क्या आपने नहीं जाना है कि जन्म कुंडली के छठवें आठवें में केतु हो तो मैं क्या सूत्र बताया करता हूं?
जन्म कुंडली के छठवें और आठवें भाव में यदि केतु हो तो ऐसे जातक को अपना कोई भी कार्य बिल्कुल गुप्त तरीके से करना चाहिए। जब तक काम बन न जाए किसी से उसका जिक्र नहीं करना चाहिए। अपनी वाणी पर सदैव नियंत्रण बना करके रखना चाहिए, क्योंकि जब आप कोई भी काम करने वाले हैं उसका जिक्र किसी से कर देंगे तो वो काम अवश्य ही आपका नहीं बनेगा। तो इसके पीछे केतु कारण बना हुआ है। मैं टेक्सटाइल कंपनी लक्स कोजी में अकाउंट्स का काम करता हूं, लेकिन मैं एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन बनना चाहता हूं। उसके लिए मैंने ट्रेनिंग, प्रोग्रामिंग, बहुत सारा प्लान भी कर रखा है, जैसे बकरी पालन, डिटर्जेंट, जीन्स, बैग मैन्युफैक्चरिंग आदि। लेकिन जब भी मैं बिजनेस के लिए तैयार होता हूं तो कोई ना कोई समस्या उत्पन्न हो जाती है। आपके हिसाब से मुझे कौन सा व्यापार करना चाहिए? क्या मैं लोन लेके व्यापार कर सकता हूं? हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं, लेकिन जरा धैर्य रखिए। अभी अभी आप साढ़े साती के अंतिम ढैया से बाहर निकलने जा रहे हैं, 2025 के मार्च में निकलेंगे। ऊपर से अभी देवगुरु बृहस्पति की दशा है। देवगुरु बृहस्पति आपके लिए मारकेश बने हुए हैं। मारकेश होने का अर्थ सदैव मृत्यु नहीं होता। मैं सदैव कहा करता हूं, ज्योतिष शास्त्र में मारकेश का अर्थ है विस्तीर्णता, नाना प्रकार की परेशानियां। उसमें से एक परेशानी यही है कि सपोज कीजिए कि आपने नौकरी छोड़ा, सिर मुड़ाए और ओले पड़े, नौकरी छोड़ी आपने और कहीं के नहीं रहे, आप नौकरी में बने रहिए। व्यापार आपकी कुंडली के लिए 120% बनता है। 120% आपका लग्न तुला है। ज्योतिषीय दृष्टिकोण से देखें तो ये लग्न अत्यंत श्रेष्ठ है व्यापार करने के लिए। लग्नगत बुध होना तो कहना ही नहीं, परंतु एक बात सदैव ध्यान रखिए कि महादशाओं का प्रभाव बहुत ज्यादा होता है। अभी कल ही शाम का वीडियो आपने देखा होगा, मैंने कहा था अंतरदशाओं का प्रभाव उससे कहीं ज्यादा होता है। अब अभी देखा जाए तो गुरु में शनि का अंतर आपको चल रहा है। गुरु में शनि का अंतर होने के चलते गुरु शनि का संबंध नवम पंचम का, इसके बाद गुरु में बुध का अंतर, दोनों साथ हैं। लेकिन फिर भी मैं चाहता हूं कि अभी साढ़े साती, साढ़े साती समाप्त होगी, इसके बाद ढैया आएगा राशि से शनि पंचम। थोड़ा पेशेंस रखिए, अभी विवाह बाकी है, बहुत कुछ जीवन का बाकी है, घबराइए मत। आप अगर अपनी नौकरी से इतना अर्न कर ही ले रहे हैं तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपकी कुंडली में वैसे तो चंद्रमा के मद्रुम से ग्रसित दिखाई पड़ रहे हैं, पर फिर भी लग्नगत बुध हैं और शनिदेव बहुत बलवान। आप कुछ पैसे अपने शेयर मार्केट इत्यादि में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट किया करिए, वहां से आपके पैसे बाद में बढ़े बढ़ करके मिल जाएंगे। तो लॉन्ग टर्म में शेयर मार्केट में निवेश कर दीजिए लंबे समय के लिए, उससे आपको फायदा होगा। और मेरी राय है अभी आप व्यापार के बारे में मत सोचिए, जिस दशा से आप गुजरते मैं आपको देख रहा हूं ये कहीं ना कहीं अप एंड डाउन परेशानी लाने वाला है। तो मैं चाहता हूं पहले परिस्थितियां आपकी स्थिर हो जाए। फिर भी देखा जाए तो लग्न का मान बारह अंश, सूर्य इनकी कुंडली में तीन और चंद्रमा है बीस। अब देखा जाए तो चंद्रमा अंश में सबसे ज्यादा है, तो बीस अंश पर चंद्रमा है तो दस घर आगे, तो दस घर आगे बुध, गुरु और शुक्र तीन तीन ग्रह दिखाई पड़ रहे हैं।
अब इनकी कुंडली के हिसाब से देखें तो अगर गुरु की दशा को देखते हैं तो गुरु की दशा कंसल्टेंसी, शिक्षा या सोने का ज्वेलरी इत्यादि का व्यापार कराने के लिए जाने जाते हैं। बुध व्यापार के कारक ग्रह हैं ही, आप किसी भी तरह का व्यापार करिए बुध का वहां सहयोग होगा। शुक्र से रिलेटेड व्यापार आप अगर आप करना चाहें, कपड़ा, कॉस्मेटिक, रेस्टोरेंट, खाना पीना, अभी आप जो अकाउंट्स का काम कर रहे हैं वो बुध, बुध के ही प्रभाव में है। तो आप जो कर रहे हैं अपनी कुंडली के हिसाब से ही काम कर रहे हैं। आगे चल करके अगर आप फिर कोई कपड़ा, कॉस्मेटिक, रेस्टोरेंट, खाना पीना, इससे संबंधित आपने कई तरह की चीजें बताई हैं। वैसे तो बकरी पालन आपने लिखा है, डिटर्जेंट लिखा है, जीन्स, बैग मैन्युफैक्चरिंग, तो ये तो जीन्स और बैग मैन्युफैक्चरिंग जो है वो शनि के प्रभाव में आता है और किसी भी तरह की मैन्युफैक्चरिंग शनि के प्रभाव में आता है। शनिदेव आपकी कुंडली में सबसे बली है, वो भी आप हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं, लेकिन अभी आपको एकदम से रुक जाना चाहिए, कदम मत उठाइए अभी। और लोन आप जब चाहें ले सकते हैं, लोन लेने से कोई घबराने की आवश्यकता नहीं। ऋण भाव पति बस लग्न में है, जिस मद में लोन लीजिएगा, ये कुंडली आज ही देख रहा हूं लेकिन हमेशा के लिए याद रखिएगा, जिस मद में लोन लीजिए उसी मद में लोन लगाइए। यानी आपने लिया है व्यापार के लिए तो वहीं आपको लगाना है। पता चला व्यापार के लिए पैसा लिया, घर खरीद लिया, मुसीबत में पड़ेंगे। जिस काम के लिए लीजिए उसी में इन्वेस्ट करिए, आपको लोन कभी नुकसान नहीं पहुंचेगा, पर दीजिए किसी को मत। मैं एक लड़की से छह साल से प्रेम करता हूं, दोनों शादी करना चाहते हैं, लड़की के घर वाले राजी हैं लेकिन मेरे घर वाले राजी नहीं हैं क्योंकि लड़की अन्य जाति से है। हमारा दाम्पत्य जीवन कैसा होगा, माता पिता को राजी करने के लिए क्या उपाय करूं? नहीं साहब, माता पिता को राजी करने का मैं कोई उपाय किसी को नहीं बताता, ना आपको बताऊंगा। इनकी जिस लड़की का इन्होंने जिक्र किया है उस लड़की का इन्होंने डेट ऑफ बर्थ दिया है तेरह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे और सुबह पांच बजकर के चवालीस मिनट हुगली वेस्ट बंगाल में ही है। ये लड़की वृश्चिक लग्न की है, ये तुला लग्न के हैं और ये लड़की वृश्चिक लग्न की है। इसकी राशि जो है कर्क है। बाकी मैंने कुंडली मिलापक करके देखा है, सब कुछ ठीक है। राशि वाइज देखा जाए तो इन दोनों की ग्रह मैत्री नहीं बैठती है। आज के इस परिवेश में ग्रह मैत्री का होना बहुत मायने रखता है। मैं दो बातें आपसे शेयर करना चाहता हूं। देखिए, बुरा मत मानिए, आप प्रेम करते हैं, आप इस लड़की से विवाह करिए, जातिगत भेद से मुझे कोई लेना देना नहीं। पहले मैं ये क्लियर कर देना चाहता हूं, जातिगत भेद से कोई लेना देना नहीं है। परंतु इस लड़की की कुंडली में भी मुझे कुछ बड़ी समस्याएं दिखाई पड़ रही हैं। इसके लग्न में ही देखा जाए तो सूर्य, राहु और बुध बैठे हैं। वृश्चिक लग्न की कुंडली में बुध का लग्नगत होना संघर्ष से पीछा कभी नहीं छूटता। इसका यह मतलब नहीं है कि यह लड़की ऐसी हो गई कि इसकी शादी कहीं होगी, जीवन भर कष्टी जोड़ेगी, इसकी भी कुंडली में महाधनी योग है, तो ऐसा नहीं है। परंतु आपकी भी कुंडली में मैं देख रहा हूं कि संघर्ष आपका पीछा नहीं छोड़ रहा और इसकी कुंडली में भी इसने लिखवा करके लाया हुआ है संघर्ष इसका पीछा नहीं छोड़ेगा। अब ऐसे दो लोगों को मैं जुड़ने की सलाह तो नहीं देना चाहता। ऊपर से ग्रह मैत्री आप दोनों की नहीं मैच होती है। अब उस अवस्था में भी तुला और वृश्चिक लग्न का संबंध, द्विद्वादश का जो संबंध है वो कहीं ना कहीं संबंध में मतभेद और परेशानी की स्थिति उत्पन्न करेगा। मेरी राय तो यही रहेगी, प्रयास यही करिए कि पहले माता पिता राजी हो जाएं आपके। अगर वो खुद प्रेम से राजी हो जाते हैं तो अच्छी बात, नहीं तो अभी आपको रुकना चाहिए। आपकी कुंडली में जब भी विवाह है माता पिता की मर्जी से है ही है, दक्षिण दिशा की ओर विवाह का योग बन रहा है, प्रबल योग है जन्मस्थान से दक्षिण दिशा की ओर।
तो सबसे पहली सलाह यही है कि माता पिता यदि मान जाए तो माता पिता की मर्जी से दक्षिण दिशा की ओर आप विवाह करिएगा। अगर वो यहां नहीं मानते हैं तो मेरी सलाह भी इस कुंडली के लिए कुछ खासा ज्यादा नहीं है, क्योंकि इसलिए नहीं, अब इस लड़की की भी कुंडली में संघर्ष वैसे ही मैं देख रहा हूं, तो इसकी शादी किसी ऐसे लड़के से होनी चाहिए जिसके साथ कुंडली और अच्छे से मैच हो, ग्रह मैत्री वगैरह का भी कोई दोष न रह जाए। आज के परिवेश में ग्रह मैत्री बहुत मायने रखती है, विचार ही नहीं मिलेंगे तो आपस में मतभेद आप दोनों करते रहेंगे। तो किसी ऐसे लड़के से इस लड़की का विवाह होना चाहिए जिसकी कुंडली में कम से कम इस तरह के संघर्ष की स्थिति न हो। हालांकि मैं आपको एक कमाल की बात बता दूं कि आपकी कुंडली बहुत अच्छी है, पर परिस्थितियां देख रहा हूं कि आपके अभी साथ नहीं है, तो पता चला कि कुछ दिन विवाह करके चले और बहुत आगे आप न बढ़ पाए। तो मेरी राय है कि आप आगे थोड़ा विचार कर लीजिए और माता पिता को मनाइए। अगर वो मानते हैं तो ठीक, नहीं तो आप माता पिता की मर्जी से ही विवाह करिएगा। बाकी उन्होंने पूछा है कि हम दोनों के लिए कौन सा बिजनेस अच्छा रहेगा, मुझे कौन सा रत्न धारण करना चाहिए। मैंने अभी माणिक्य, और लड़की का नाम इन्होंने लिखा है कि वो मूंगा पहन रखी है, लड़की ने मूंगा पहन रखा है, वो हंड्रेड परसेंट गलत है, और आपने माणिक्य पहना है। मेरे जितने भी दर्शक हैं, प्रायः क्या होता है कि लोग सोचते हैं कि नीच का ग्रह है उसका भी रत्न धारण करना चाहिए। मैं हमेशा कहा करता हूं, नीच का ग्रह कोई कमजोर नहीं होता है, लेकिन उसका रत्न अगर आप धारण करते हैं तो कहीं ना कहीं अपने आप को आप मुसीबत में कर लेंगे। अब यहां गौर करिए तो सूर्य नीच, सूर्य जाकर के कुंडली में, माफ करिएगा, नीच का ग्रह मैंने कह दिया, सूर्य इस कुंडली में नीच लग्न में, तुला लग्न में, वो नीच लग्न इनका है। यहां पर सूर्य का रत्न धारण कराना किसी भी तरह से ठीक नहीं है। महाधन योग उत्पन्न करने के बावजूद वो सूर्य जाकर के शनि की दृष्टि से दृष्ट हो रहे हैं। आप सूर्य की आराधना करिए इस लग्न के लिए। चूंकि सूर्य का रत्न किसी भी तरह से नहीं बनता तो आप हर हाल में माणिक्य से बाहर आइए। इस कुंडली के लिए जो रत्न बनता है वो रत्न है कौन कौन? तो सर्वाधिक श्रेष्ठ रत्न तो यही है, लेकिन ऑलरेडी शनिदेव इतना बली है कि मैं इनका रत्न आपको नहीं कहूंगा। फिर कौन रत्न बचा? आपकी कुंडली में लग्न में बुध और शुक्र बैठे हैं। शुक्र आपकी कुंडली में उन्नीस अंश पचास कला के साथ बैठे हैं, स्वगृही हैं, लेकिन मैं शुक्र के रत्न की भी मनाही करूंगा क्योंकि शुक्र भी आपकी कुंडली में ठीक ठाक स्थिति में है। प्रिय दर्शकों, एक बात गांठ बांध करके रखिए। कई बार हम ये सोचते हैं कि मेरी कुंडली में ये ग्रह बली है तो वो और अच्छा फल देने लगेगा, उसको और हम ज्यादा रत्न दे देते हैं। एक बस उदाहरण से समझिए, आपका वेट 100 किलो है तो क्यों ना आपको और विटामिन पिला करके 200 किलो कर दिया जाए, कितना अच्छा रहेगा। बार बार कहता हूं, यत पिंडे तत् ब्रह्मांडे, जो हमें स्वीकार्य है उसी तरह से हम हमें ग्रहों को भी लेना चाहिए। अगर आप 100 से 200 केजी का नहीं होना चाहेंगे क्योंकि वो अनफिट हो जाएगा, फिट नहीं होगा, अनफिट हो जाएगा, वैसे ही ग्रह भी अनफिट हो जाएंगे। जब वो बली हैं तो उनको यथावत छोड़ दीजिए, जरूरत ही नहीं है, हमें उनका लाभ वैसे ही मिल सकता है। तो आप रत्न ना पहने ज्यादा अच्छा है। रत्न आपकी कुंडली में जैसा भी है ठीक है, मुझे इसकी आवश्यकता नहीं दिखाई पड़ती। बाकी अंतिम लाइन इन्होंने लिखा है, मालव्य योग है, गजकेसरी योग है, महाधनी योग है, लक्ष्मी नारायण योग है, सरस्वती योग है, इतने सारे राजयोग होने के बावजूद कोई लाभ नहीं मिलता, कृपया मार्ग दिखाइए। आपने बहुत सी परेशानियां बताई। अब मैं सीधा आपकी कुंडली पर आता हूं। देखिए, देवगुरु की दशा आपको चल रही है, ये आपको कहीं ना कहीं थोड़ा परेशान करेंगे। प्रिय दर्शकों, इस विषय पर शीघ्र ही एक और वीडियो लेकर के मैं आप सबके सम्मुख उत्पन्न हूं, उपस्थित होऊंगा अलग से, ताकि उस विषय को बृहद समझाऊं कि आखिर क्या कारण है। मैं पिछले दिनों मैंने पंचम से पंचम बताया था, कुछ लोग कंफ्यूज हो गए थे कि पंचम का अगर मैंने धर्म से और अर्थ और काम को जोड़ा था, उन्होंने पंचम से पंचम अर्थ और काम, धर्म और काम से उसको जोड़ लिया, तो वो कंफ्यूज हो गए वहां पर। तो उस वीडियो को क्लियर करने के लिए मुझे एक और वीडियो बनाना पड़ेगा और ये एक अलग वीडियो है कि आखिर जब ये तो मान लीजिए इनकी कुंडली में देवगुरु बृहस्पति षष्ठ के स्वामी होते हैं तो अर्थ त्रिकोण के स्वामी होकर के बैठे हैं, तो धर्म में कोई बहुत अच्छा स्थिति नहीं है। लेकिन अगर देखा जाए तो धर्म त्रिकोण ये है और ये है वैराग्य त्रिकोण। तो आखिर क्या कारण है कि वैराग्य त्रिकोण का स्वामी लग्न में आ जाए, लग्नपति वैराग्य त्रिकोण में आ जाए तो कष्ट उत्पन्न होने लगता है। इस पर मैं जल्दी वीडियो लेकर के आपके सम्मुख आने वाला हूं। यहां पर गुरु षष्ठेश होकर के लग्न में बैठ करके आपके लिए परेशानी उत्पन्न कर रहे हैं। दर्शन करिए, भगवान की आराधना करिए, चने की दाल का दान मंदिर में गुरुवार के गुरुवार किया करिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। देव, गुरु, ब्राह्मण, इनकी सेवा करिए, इनसे आशीर्वाद लीजिए, इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। रविवार के दिन नमक मत खाइए। आपकी कुंडली का दूसरा भाव अवश्य पीड़ित है और निसंदेह आपको ये देर सवेर अगर अभी तक नहीं लगा तो धूम्रपान, मद्यपान, विशेष करके धूम्रपान की आदत या और कोई सूखा नशा लग जाए आदत में, ये लगाएगा। तो सबसे पहली जरूरत है कि आपको नशे से दूर रहना है, किसी भी तरह की कोई बुरी लत नहीं पालनी है और आराधना सबसे ज्यादा जरूरी है इस कुंडली के लिए। आराधना करना किसका? बंगाल के हैं, मां काली की आराधना करिए, हनुमान जी की आराधना करिए, भैरव जी की आराधना करिए। बटुक भैरव स्तोत्र सतनाम स्तोत्र का पाठ नियम से सात पाठ नित्य करिए, सात पाठ नित्य, ताकि आप तमाम ये जो परेशानियां आपकी कुंडली में बनी हुई हैं इससे आपको मुक्ति मिल जाए। केमद्रुम योग की शांति के लिए प्रत्येक सोमवार को शिव मंदिर में जाया करिए, शिवजी शिवजी पर दूध चढ़ाया करिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। लग्न के पास अपना बल है, सब कुछ आपको ये स्वतः देगा। गुरु को थोड़ा नियंत्रित कर दीजिए, जो प्रयोग मैंने करने के लिए चने की दाल कहा कर दीजिए, इससे गुरु थोड़ा नियंत्रित हो जाएंगे। गुरु नियंत्रित होंगे तो लग्न अपना पूरा प्रभाव देने लगेगा, क्योंकि जाहिर सी बात है जब गुरु यहां होंगे तो गुरु ढक देंगे सबको। शुक्र बुध के यहां गुरु के घर में होने, शुक्र के घर में होके भी गुरु बाकियों को ढक दे रहे हैं, तो गुरु इनका प्रभाव आगे बढ़ने नहीं दे रहे हैं। तो गुरु को थोड़ा नियंत्रित करिए। गुरु को नियंत्रित करेंगे तो शुक्र और बुध का प्रभाव बाहर निकलेगा। शुक्र और बुध का प्रभाव, विशेष करके शुक्र का प्रभाव बाहर निकलेगा, तो कहीं ना कहीं आपके जीवन काल में चीजें और बेहतर होंगी। याद रखिएगा, ये धर्म त्रिकोण का प्रथम भाव है, लग्न में ही गुरु हैं, ये आपको फायदा ही देंगे, नुकसान नहीं देंगे। बस इनको थोड़ा नियंत्रित करिए ये उपाय करके। और साथ ही साथ बाकी के जो आपके जीवन काल में रोग, संघर्ष इत्यादि की स्थिति बनी हुई है, कुत्ते को खाना देना शुरू करिए।
अपने खाने में से थोड़ा निकाल करके कुत्ते को दिया करिए, तो इससे जो पाइल्स इत्यादि का रोग आपके साथ बहुत सारे बने हुए हैं ये सब आपके ठीक हो जाएंगे। किसी से अपनी बात कहनी नहीं है जब तक काम बन न जाए, ये नज़र लगने का सबसे पहला कारण बन जाता है। बाकी जहां तक मैं देख रहा हूं, धैर्य के साथ अभी समय बिताना है, हनुमान जी की आराधना करते रहनी है। साढ़े सात अभी भी बाकी है आपकी, और ये माड़ी के उतार दीजिएगा। इस लड़की से विवाह करने की सलाह मैं तभी दूंगा जब माता पिता कहें और कुंडली में कहीं ना कहीं थोड़ी दिक्कत है, ग्रह मैत्री के चलते मैं पक्ष में नहीं हूं। ऑलरेडी संघर्ष कर रहे हैं आप और उस लड़की की कुंडली में भी संघर्ष उतना ही देख रहा हूं, लग्नगत जो स्थिति है। तो मेरी राय तो यही है कि अभी विवाह को या तो विराम दे दीजिए। अब चूंकि आपने लिखा है छह साल, तो अगर आपको मेरी बात बुरा लगती है तो माता पिता जब हामी भर दें, वो आशीर्वाद दे दें, फिर कदम आगे बढ़ाई, फिर उस पर विचार अलग से करके उसके लिए उपाय ढूंढा जाएगा कि क्या करें ताकि आपका जीवन इस लड़की के साथ भी सुरक्षित हो सके, क्योंकि ग्रह मैत्री की कमजोरी के चलते आज नहीं तो कल मतभेद अवश्य होने लगेगा। तो इतने जो उपाय मैंने आपको बताए हैं ये करिए। इस कुंडली में अभी संघर्ष है और रहेगा। दो हज़ार छत्तीस तक देवगुरु की दशा है और जब तक ये दशा है संघर्ष अभी पीछा नहीं छोड़ने वाला, तो बहुत सचेत आपको रहना है। जो उपाय बताया हूं करिए, हो सके तो गुरुवार का व्रत भी शुरू कर दीजिए, इससे और ज्यादा आपको राहत मिल जाएगी। और हां, अगर कभी आपकी इच्छा हो तो आपके मद्रुम की, और वहीं अगर देखा जाए तो सूर्य ग्रहण की, अंगारक भी है, विशेष करके सूर्य ग्रहण, अंगारक और केमद्रुम, इन तीनों दुर्योगों की शांति भी आप चाहें तो करा लें। स्वास्थ्य में कष्ट में कष्ट परेशानी ज्यादा हो तो गुरु के मंत्र का जप कराने से भी आपको लाभ मिल सकता है। अपने हिसाब से उपायों को देख लीजिएगा। वैसे मैंने जो शुरुआत में उपाय बताए हैं सब सरल उपाय बताए हैं जो कभी भी किया जा सकता है, उसको पहले करिए। प्रिय दर्शकों, इस कुंडली से संबंधित यदि कोई बात आपके मन में है, कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट में आपका स्वागत है, आप जरूर लिखिए, पढ़ेंगे। मुझे बस इजाजत दीजिए, आज के लिए बस इतना ही, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।